हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करती हूँ आप सभी का एग्ज़ाम अचीवमेंट पे। मैं करुणा आज आपके लिए लेकर आई हूँ भारतीय चित्रकला का वह अंश जो अधिकतर हम छोड़ देते हैं, जिसको हम नहीं पढ़ते हैं, लेकिन वो उतना ही इम्पोर्टेंट होता है क्योंकि उससे भी क्वेश्चंस एग्ज़ाम में रखे जाते हैं। तो मैं ऊपर ऊपर से इसको लेकर आई हूँ जिसके अंदर आपके बहुत से इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस कवर हो जाएंगे। आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आएगी। दोस्तों प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आप इसी तरह का मैटर मुझसे और ज़्यादा चाहते हैं तो। सबसे पहले शुरुआत करते हैं हम kueta सभ्यता से। तो kueta सभ्यता की खोज सर अरुरेल स्टीन ने की थी और इस सभ्यता में सबसे पहले मिट्टी के बर्तन बनने के साक्ष्य प्राप्त होते हैं। सेकंड नंबर पर है झोब सभ्यता। झोब संस्कृति को किस जगह की प्रसिद्ध संस्कृति माना जाता है? तो इसका आंसर रहेगा उत्तरी बलूचिस्तान की। पकाई गई मिट्टी की मूर्तियां कहाँ से प्राप्त हुई हैं? तो वो हमें jhob सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता दोनों से प्राप्त हुई हैं। नेक्स्ट है कुबड़दार सांडों की मूर्तियां कहाँ से प्राप्त हुई हैं? तो झोब सभ्यता से। कुकुंद वाला बैल हमको सिंधु सभ्यता से मिला है और कुबड़ वाला सांड हमें झोब सभ्यता से मिला है। नेक्स्ट है झोब संस्कृति को और क्या कहा जाता है? तो लाल रंग के मृदभांडों वाली संस्कृति झोब संस्कृति को कहते हैं। इसके बाद है दोस्तों झुंकर तथा झांकर सभ्यता। भूरे रंग के मिट्टी के बर्तन किस सभ्यता से प्राप्त हुए हैं? तो उनका आंसर होगा झुंकर तथा झांकर सभ्यता से। पकाई गई मिट्टी की अनेक रोचक मूर्तियां कहाँ से प्राप्त हुई हैं? झांकर से। 1932 ईस्वी में किस सभ्यता का परिचय सर्वप्रथम श्री एन जी मजुमदार ने पुरातत्ववेत्ताओं को कराया? उसका आंसर होगा झुंकर तथा झांकर सभ्यता। दोस्तों अभी है वैदिक कालीन सभ्यता, जिसको हम आर्य सभ्यता भी कहते हैं। आर्य लोग कहाँ से आए थे? तो मध्य एशिया से। हिंदू सभ्यता विकसित हुई कैसे? द्रविड़, वैश्यों व आर्यों के मिश्रण से। द्रविड़ जो दक्षिण भारत में रहते थे, आर्य जो मध्य एशिया से आए थे और वैश्य। इसके बाद नेक्स्ट है इस सभ्यता से प्राप्त मृदभांड का रंग कैसा है? तो धूसर रंग है। नेक्स्ट है फ्रेंड, आर्य सभ्यता का अन्य नाम क्या है? तो धूसर मृदभांड सभ्यता। धूसर का मतलब होता है मटमैला, यानी कि स्लेटी या काले रंग के बर्तन। तो वैदिक काल का समय क्या माना जाता है? 1500 से लेकर के 600 ईसा पूर्व। आर्यों की मूल भाषा क्या थी? संस्कृत। वेदों का रचना समय व भाषा, तो वैदिक काल में वेदों की रचना हुई और संस्कृत भाषा में हुई। वेदों को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो संहिता या फिर नियम भी वेदों को ही कहा जाता है। सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? तो सबसे प्राचीन वेद है ऋग्वेद। इसको संसार का सबसे प्राचीन वेद माना जाता है। इसके अलावा तीन वेद और हैं, जैसे अथर्ववेद, सामवेद और ठीक है, जैसे याद आएगा तो बताऊंगी। ऋग्वेद में सूक्तों की संख्या एक हज़ार अठारह, मंडलों की संख्या दस और दस मंडलों में ऋचाएं दस हज़ार पाँच सौ अस्सी। गायत्री मंत्र किस वेद में दिया है? तो ऋग्वेद के छठवें मंडल में विश्वामित्र द्वारा रचित है। ऋग्वेद के प्रमुख देवता इंद्र को युद्ध का देवता भी माना जाता है। वर्षा और गर्जन का देवता भी इन्हीं को कहते हैं। ऋग्वेद में ऋचाएं किस महिला विदुषी ने लिखी थी? लोपामुद्रा ने। ऋग्वेद काल में मुख्य पशु कौन थे? तो गाय थे और गाय की पूजा की जाती थी। अश्वमेध यज्ञ में सीता जी की मूर्ति शिल्पी ने बनाई, उस शिल्पी का नाम था मय। महाभारत का समय, मतलब इस ग्रंथ को लिखने का समय पाँचवीं शताब्दी ईसा पूर्व माना जाता है। चित्रकार सत्यवान का जो जिक्र हुआ है वो कौन से ग्रंथ में हुआ है? तो महाभारत ग्रंथ में। घोड़ों के बहुत अच्छे चित्र बनाता था, ऐसा लिखा गया है। इसका नाम चित्र अश्व भी पड़ गया था क्योंकि ये अश्वों के चित्र बहुत बढ़िया बनाता था। चित्रलेखा का वर्णन किस ग्रंथ में मिलता है? इसने किसका चित्र बनाया? महाभारत ग्रंथ में इनका नाम आता है और इन्होंने अनिरुद्ध का चित्र बनाया था। प्राचीन भारत में गणराज्य दस थे, प्राचीन भारत में महाजनपद सोलह थे और वो सोलह महाजनपद, पहला अंग बिहार का भागलपुर डिस्ट्रिक्ट था जिसकी राजधानी चंपा थी, यह सर्वाधिक शक्तिशाली जनपद था। दूसरा मगध सर्वाधिक महत्वपूर्ण जनपद था और ये बिहार के पटना, गया आदि एरिया में था। मगध की राजधानी राजगृह व पाटलिपुत्र थी और मगध राज्य की स्थापना बिंबिसार ने करी थी।
क्वेश्चन नंबर अच्छा तीसरा जो गणराज्य है, महाजनपद है, वो है विजी। इसमें आठ वंश थे, लिच्छवी, विधेय, ज्ञातव्य। विधेय के राजा जनक थे और लिच्छवी की राजधानी वैशाली थी। जैन धर्म के संस्थापक महावीर स्वामी थे, जो जात्रिक कुल के थे। क्वेश्चन मतलब महाजनपद फोर है काशी। इसकी राजधानी बनारस, जिसको आ, हम वाराणसी भी कहते हैं और ये उत्तर प्रदेश में है। पांचवा महाजनपद है कौशल, जो वर्तमान में फैजाबाद में है और फैजाबाद यूपी अयोध्या में है। इसकी राजधानी श्रावस्ती है। काशी और कौशल के शासक आपस में शत्रु थे। छठा महाजनपद है मल्य। यह यूपी का देवरिया डिस्ट्रिक्ट है और इसकी राजधानी कुशीनगर है। सातवां महाजनपद चेदी, जो बुंदेलखंड राजधानी है जिसकी। आठवां महाजनपद वत्स, इसकी राजधानी कौशाम्बी है जो इलाहाबाद के पास है। कौशाम्बी व्यापार का बहुत बड़ा केंद्र उन दिनों माना जाता था। नवा महाजनपद कुरु, यह यूपी का मेरठ जिला है और इसकी राजधानी हस्तिनापुर थी। पांचाल दसवां जनपद है जो यूपी के बदायूं, बरेली और फारुखाबाद में था और इसकी राजधानी अहिछत्र थी। मत्स्य आधुनिक राजस्थान के जयपुर, भरतपुर, अलवर स्थान को बोल देते हैं और इसकी राजधानी विराटनगर थी। सूरसेन बारहवां जनपद जिसकी राजधानी मथुरा। अश्मक तेरहवां और इसकी राजधानी पैठान। चौथा अवंती महाजनपद जिसकी राजधानी थी उज्जैन। पांचवा महाजनपद गांधार जिसकी राजधानी थी तक्षशिला। और सोलहवां महाजनपद था कंबोज। अब दस गणराज्यों की बात कर लेते हैं तो पहला शाक्य जिसकी राजधानी कपिलवस्तु थी, दूसरा लिच्छवी, तीसरा मल्ल, चौथा भग, पांचवा कलिय, छठा मौर्य, सातवां विदेह, आठवां बूली, नवां सतामस और दसवां मगध। ये दस गणराज्य थे जिसमें मगध सबसे शक्तिशाली था। बिंबसार का समय पाँच सौ तिरालीस ईसा पूर्व से चार सौ इक्यानवे ईसा पूर्व माना जाता है और कहा जाता है कि इसी ने ही मगध साम्राज्य की स्थापना करी थी। पुराण का अर्थ होता है प्राचीन आख्यान। तो मुख्य पुराणों की संख्या अठारह है, जिसमें सबसे प्राचीन पुराण है मत्स्य पुराण। उप पुराणों की संख्या भी अठारह है। पुराणों के संग्रहकर्ता महर्षि लोमहर्ष को माना जाता है और सबसे प्राचीन व स्मृति ग्रंथ मनुस्मृति को माना जाता है।
रामायण का समय छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व है और इसके अंदर सात कांड हैं। बुक ऑफ सॉन्ग सामवेद को कहा जाता है। यह संगीत पर लिखा सबसे पहला ग्रंथ है। दोस्तों, चारों ऋग्वेद के नाम यहाँ पर आ गए हैं, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद और ऋग्वेद। यजुर्वेद यज्ञ और कर्मकांड से आ, का प्रतीक माना जाता है और अथर्ववेद का संबंध ऋषि अथर्वा द्वारा रचित ग्रंथ से है और ऋग्वेद का समय 1500 से 1000 ईसा पूर्व। और जो इसके अलावा कुछ वेद यानी कि पुराण, महापुराण, उपपुराण लिखे गए हैं, उनका समय, सॉरी, अन्य वेद यानी कि ऋग्वेद सिर्फ 1500 से 1000 के बीच लिखा गया और बाकी के तीन यानी कि यजुर्वेद, अथर्ववेद और सामवेद 10,000 से 600 ईसा पूर्व में लिखे गए। आर्यवासी कैसे वस्त्र पहनते थे? तो सूती वस्त्र पहनते थे। आर्य लोगों का मुख्य पेशा पशुपालन व कृषि था। आर्य समाज के जो लोग रहते थे, जिन मकानों में रहते थे, उन मकानों को झोंपड़ कहा जाता था, जो कच्ची ईंट व घास फूस से बने होते थे। वेदों के बाद जो ग्रंथ हमें प्राप्त होते हैं उनको ब्राह्मण ग्रंथ बोला जाता है और ब्राह्मण ग्रंथों के बाद जो चीज़ें हमें प्राप्त होती हैं उनको उपनिषद, ऐतरेय ब्राह्मण या कौशिकीय ब्राह्मण कहा जाता है। उपनिषदों के बाद पुराण प्राप्त होते हैं और वेदांतों का निर्माण वेदांत वेदों से हुआ है। वेद चार हैं, वेदांत छः हैं, पुराण अट्ठारह हैं, उपपुराण अट्ठारह हैं और उपनिषद एक सौ आठ हैं। दोस्तों, ये हमारी हिंदू सभ्यता के लिए भी इम्पोर्टेंट है कि हमें पता होना चाहिए वेद क्या है, वेदांत क्या है, पुराण क्या है, उपनिषद क्या है और इनकी संख्याएं कितनी हैं। सिंधु सभ्यता के बाद जिस सभ्यता का अध्ययन करते हैं उसे कहते हैं इंडो आर्य सभ्यता। चित्र लक्षण ग्रंथ वैदिक कालीन है, जिसका समय माना जाता है 500 से लेकर के 200 ईसा पूर्व। चित्र लक्षण मूल रूप से संस्कृत भाषा का ग्रंथ है, जिसकी रचना नग्नजीत ने की थी और ये संसार के पहले चित्रकार थे। वात्सायन का कामसूत्र जो है वो लगभग 500 ईसा पूर्व लिखा गया है। अष्टाध्यायी में आठ अध्याय हैं और अष्टाध्यायी के लेखक अष्टाध्यायी के लेखक हैं महर्षि पाणिनि। वैदिक काल में दो प्रकार की कलाएं थी, चारु और कारू। चारु ललित कलाएं और कारू उपयोगी कलाएं कहा जाता है। हिगेल क्लासिफिकेशन 18वीं शताब्दी में किया गया, जिसके अंदर ललित कलाओं को मुख्यतः पांच भागों में बांटा गया। उषा व रात्रि का वर्णन अष्टाध्यायी में आया है। नाट्य शास्त्र का समय प्रथम शताब्दी माना गया है और उसके अंदर नाट्य कला को यानी कि नाटक करने की कला को सर्वश्रेष्ठ कला माना गया है। और इसके अंदर कलाओं के दो प्रकार बताए गए हैं, मुख्य कला और गौण कला। भरत मुनि ने नाट्य शास्त्र में जिन रंगों का विवेचन किया है वो है लाल, पीला और काला। यहाँ पर ये नीला और सफ़ेद गलत दिया गया है। जर्मनी विद्वान ऑस्टवॉल के अनुसार रंग है लाल, पीला, नीला और हरा। इन्होंने इन चार रंगों को मुख्य रंगत माना है। विष्णु धर्मोत्तर पुराण में जो कलर बताए गए हैं वो है लाल, पीला, हरा, काला और सफ़ेद। सर्वप्रथम कला शब्द का प्रयोग भरत मुनि ने नाट्यशास्त्र में किया है। इससे पहले की कला को शिल्प कहते थे। वैदिक काल में मुख्य देवताओं की संख्या तैंतीस है। वरुण को जल का देवता, पूषण को मवेशियों का देवता कहा जाता है। मौर्यों के बाद दक्षिण में सातवाहन वंश ने शासन किया। सी सीसे के सिक्कों का प्रचलन सातवाहन वंश ने किया। दोस्तों, इसी के साथ हमारी ये चारों पांचों सभ्यताएं यहाँ पर ख़त्म होती हैं। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद दोस्तों।